नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, कम बोलने वाले व्यक्ति को इन चार बातों पर हमेशा ही गौर करना चाहिए, अन्यथा हो सकते हैं बर्बाद। कौन सी हैं वो चार बातें, आइए जानते हैं इस वीडियो के माध्यम से। दोस्तों, कम बोलना सबसे अच्छी बात मानी जाती है और यह एक सच्चे और सभ्य इंसान की पहचान भी होती है। इस दुनिया में कई तरह के लोग हैं जिनके सोचने का तरीका अलग अलग होता है। कुछ लोग कम बोलने वाले को पसंद करते हैं तो वहीं कुछ लोग ऐसे होते हैं जो अधिक बोलने वाले को। अधिक बोलने वाले का कुछ भी नुकसान नहीं होता, लेकिन कम बोलने वाले कभी कभी मुसीबत में पड़ जाते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कम बोलने वाले व्यक्ति को कौन कौन से नुकसान का सामना करना पड़ता है। दोस्तों, कृपया आप सबसे पहले तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि बाद में आप वीडियो की भावनाओं में खो जाएंगे और वीडियो को लाइक करना भूल जाएंगे। और रोजाना इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए। अब चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। नंबर एक, दोस्तों, कम बोलने वाले व्यक्ति की लोग ज्यादा से ज्यादा खिल्ली उड़ाते हैं और ये खिल्ली उड़ाने वाले लोग वही होते हैं जो खुद किसी काम के नहीं होते, अर्थात सारे के सारे निकम्मे होते हैं। नंबर दो, दोस्तों, कम बोलने वाला व्यक्ति अपने हक के लिए किसी से लड़ नहीं पाता, जिसकी वजह से कभी-कभी वो खुद का हक भी गंवा बैठता है। इसलिए यह जरूरी है कि हर जगह कम ना बोला जाए, जहां इसकी जैसी जरूरत है वैसा ही करने में भलाई होती है। नंबर तीन, दोस्तों, अक्सर देखा गया है कि कम बोलने वाला व्यक्ति दूसरों से अपशब्द वाली बात नहीं करता, जिसके चलते वो दूसरों की तो सुन लेता है लेकिन उसका जवाब नहीं दे पाता। नंबर चार, दोस्तों, कम बोलने वाले व्यक्ति को कभी भी कोई कुछ भी कह देता है, क्योंकि वो जानता है कि जवाब में कम बोलने वाला व्यक्ति उसे कुछ नहीं कह पाएगा। इसलिए ये जरूरी है कि हम इतना भी कम ना बोलें कि सामने वाला हमें कुछ भी कह के निकल जाए। कम बोलना बहुत ही अच्छी बात है, लेकिन जब इसकी ज्यादा आदत होने लगती है तो कम बोलने वाला इंसान खुद ही परेशान हो जाता है। इसलिए जरूरत के अनुसार हमें खुद को बदलने में भलाई है। दोस्तों, आचार्य चाणक्य की यह लाइन हमेशा याद रखिए। आचार्य चाणक्य बताते हैं, इतने सीधे मत बनिए कि लोग आपको लूट कर ही खा जाएं। दोस्तों, आज का वीडियो बस यहीं तक। उम्मीद करता हूं आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और रोजाना इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए, ताकि इन फ्यूचर हमारी सभी वीडियोज को आप आसानी से देख सकें। दोस्तों, मैं मिलता हूं आपसे एक ऐसी ही इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।